और इस वक्त की बड़ी ख़बर अब आप तक पहुंचाते हैं आज देश भर में कोरोना वैक्सीन का ड्राइरन चल रहा है बीजेपी ने इस पर पलटवार किया लेकिन पहले आपको सुनाते हैं अखले शियादव की ओर से क्या कहा गया है देखें मैं तो नहीं लगवाँगा अभी वैक्सीन मैंने अपनी बात कहती है और वो भी बीजेपी लगाईगी उसका वरुसा दरूमा में अब जाओ भाही अब अपनी सरकार आगी सबको फुरी वैक्सीन लगेगी हम बीजेपी का वैक्सीन लगा सकते हैं देश के उन बैज्जानिकों को वा उन डाक्टरों का जिन रात पर इस्ट्रम करकी इस वैक्सीन को तयार किया है जिसे लेने के लिए पुरी दुनिया और पुरा देश लगातार प्रतिच्छा कर रहा था और आपने वहां लगाने से मना करके वहां भी उसका सार्जनिक बयान देख करके जो किया है वहां निशित तोर से या सबका अपमान है और आप से मैं पेच्छा करूँगा कि इसके लिए आप माफी मांगें उमीद लेकर आई है लोगों के जिन्दीगी को बचाने के लिए यकीनन एक नेता की ओर से अगर इस तरह का बेहत हलका और गैर जिम्मिदाराना बयान दिया जाएगा तो कई सवाल उठेंगे ही इन सब की बीच बीजेपी को भी अब मौका मिल गया है उसे सीधे सीधे ये कह सब्सक्राइब कर दिया है कि दर असले बैक्सिन पर सवाल वैज्यानिकों का अपमान है अब फर से सुनिये अखले श्यादव को नहीं नहीं यह अबिजेपी का वैक्सीन नहीं है दो कि मैं अपनी बात कहते हैं और वो भी बीजेबी लगाईगी उसका वरुसा दरूमा में। पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रहें आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले।